क्योंकि जो जानकार थे ये ग्यान स्रिष्टी का और माया का स्रिष्टी के उसपार का ये ग्यान स्रिष्टी के आदी में सब त्रिष्टियों को दिया गया था उसमें मरीची अत्री अंगिरा पुलस पुलहा क्रतू भ्रिगू वशिष्ट नारजी दक्ष आदी ये सब प्र इतने नाम गिनाए यह इनसान नहीं थे यह सब देवता था नारजी इनसान नहीं है देवता हैं कोई धर्ती पे रहने बारे नहीं है यह कोई यह सब ब्रह्म लोग के निवासी इस धर्ती के दुनिया के नहीं तो इन सब सब्सक्रीश्यों को पैदा किया और इन सब्सक्रीश करूँगा तब के द्वारा मैं भी दिव्य ग्यान अरजन करूँगा तो तब के द्वारा इन्होंने दिव्य ग्यान करजन किया फिर इन साब रिश्यों ने संगीत हैं लिखी कानून की फुस्त के लिखी जो प्रमात्मा ने ग्यान दिया तो तब इन्होंने बताया कहा पर क्या सृष्टी कैसे ब्रह्मांड कहां क्या है यह साफ इन dirt चलता वोस सत्यूंग से लाखों सासे चलता हो ज्यान आज तक इस नातन-धर्म के पास है और ये ज्यान किसी और धर्म-संपर्दयों के पास नहीं क्योंकि और यह ने कि अपने कल्यान की जानकारी रख दी कि ये साधन करो कल्यान हो जाएगा तो कल्यान करने का साधन तो हर धर्म संपरदय में हैं लेकिन पूरी स्रिष्टी के बारे में ज्यान हर ग्रंथ में नहीं मिलेगा हर संपरदय धर्में नहीं वो केवल नातन धर्में हैं ग्र्याओं की स् भी धर्म सास्त्र में ये पुरे ब्रहमांडों का सत्यूग से आज तक का ज्यान नहीं है तो इसमें दस प्रकरण है तो मुझे को कहा था कि पित्रों के बारे में आज कुछ बताना आपको बताया पित्रों का लोक कौन पित्र बनते हैं कब तक पित्र लोक में रहते हैं कैसे उनके पास स्राद्ध पोंचता है, उनका जदम कब होता है, ये सब मैंने आज आपको बताया, ये सब सास्तर में लिखावा है, ये कोई मैं कलपना से नहीं बता रहा हूँ, ये आपको प्रमानची लिखी तरूप में तो मैं दे सकता हूँ, एक कर्म रहस्या नाम का ग्रंथ आप उसको पड़ी, एक एक जी चीज का आपको ग्यान मिलेगा प्राप्त होगा, अब आगे बढ़ते हैं, आपके प्रश्नगा उत्तर दिया, पित्रों के समन्न में बताया,